असलाम अलेकूम एब्रिवान वालकम बैक टो मैं चानल मेरा घर मेरी जननत तो कैसे हैं आप सब आप सब ठीक होंगे तो काफी दिनों बाद आज मैं जो है वीडियो बना रही हूँ ये वीडियो तो पहले से बन गई थी बट एड़िट करने का टाइम मुझे नहीं मिल पा र हूँ मैं बना रही हूँ कस्टर्ड और साथ में मेरी चाय भी तैयार हो रही है मेरे बहू और बेटे दोनों गए हैं घूमने के लिए और वो कल आने वाले हैं तो उनकी मन पसंद कोई चीज बनाना है मुझे इसी की तैयारी कर रही हूँ तो सोचा के आज मीठा बना के जादा पसंद है और वो भी ठंडा ठंडा फ्रूट कस्टर उसे बहुत अच्छा लगता है इसलिए फ्रूट कस्टर बनाए यह बहुत क्विकली बे मन जायता है और साथ में ही बना रही हूँ मैं रशियन कटले तो यहां पर मैंने सूपा ही चिकन बॉइल करके रख दिया और प्रिपरेशन में लग गई थी तो सारी वेचिटेबल्स मैंने ले ली है इसके अंदर मैंने चिकन दाला है अलू दाला चिली फ्लेक्स गरम मसाला थोड़ा सा नमक और यह सारी चीज़े मिला के मिक्स कर दिया और हमारा रशियन कटलेट का मिक्षर जो है वो रेडी होक तैयार कर रहे हूं सारे कटलेट तैयार करके रख दूंगी फ्रीच में ताकि जब बच्चे आएं तो डिनर के वक्त हम इसे गर्मा गर्म सर्व करें और आज एक्चुली हमारे नेबर में भी किसी की शादी थी तो वहाँ पे भी हमें जाना था और मैंने डिसाइड किया थ कि मैं तो नहीं जाओंगी काफी ठक गई थी और साथ में ही मैं तयार कर रही हूं चिकन बिर्यानी तो थोड़ी सी ही बना रही हूं और यहां पे कटलेट को जो है वो मैं कोटिंग करके रख रही हूं तो इसे कोट करने के लिए मैंने जो है एग ले लिए है उसे बीट करक उसमें हम डीब करेंगे फिर हम बटर क्रॉम के अंदर डीब करके रख देंगे यहां पर यह चिकन जो है मैने रात में ही MARINAIT कलव की करके रख दिया था और इसके अंदर सारे मसाले लगाई थे और इस तरह से अगर हम पहले से थोड़ी सी प्रिपरेशन करते हैं ना तो चिकन का जाइका भी थोड़ा सा अच्छा हो जाता है काफी देर मेरिनेट करने के बाद और अच्छी खुश्बूदार मज़ेदार सी बिरियानी और ग्रेवी बन के हमारी तयार होती है तो चिकन भूनने के बाद मैंने यहां पे मेरे धहीं वाला जो स्पेशल मैं बिरियानी के लिए बनाती हूँ वो मसाला मैंने डाल दिया है और इसे साथ में ही भून लूगी और साथी साथ मैंने चावलों के लिए पानी भी चड़ा दिया है अब यहाँ पे मसाला रेडी हो गया है तो इसे मैंने ढखके फ्लेम को आफ कर दिया है और यहाँ पे चावल बॉयल होने के बाद फिर मैंने गैस को आन किया है इस पे डाला है थोड़ा सा बिरेस ता साथ में ही मैंने डाला है कोरेंडर एंड मेंट और सारे चावल जो है इस हमने बॉयल करे हैं यहां पर मैंने बासमती राईस का इस्तेमाल किया है तो बहुत अच्छी खुश्बु आती है बिर्यानी में जब हम बासमती राईस डालते हैं और साथ में ही इस पे मैं डालूँगी थोड़ा सा ओल जब बिरिस्ता color डालेंगे ताके बिरियानी जो है वो बहुत ही खुबसूरत लगे और यहाँ पर जो है ना मैं इतनी excited हो गए थी कि मैंने वो बिरियानी के बात वाला clip लिया ही नहीं है यह next day का वीडियो है जहाँ पर मेरी बहु जो है पहली cooking कर रही है मेरे साथ में और अब वो बना रही है शीर कुर्मा तो यहां पर मैं तो कैमरा लेके खड़ी होगे क्योंकि मैं यह मोमेंट मिस नहीं करना चाहती थी क्योंकि बार-बार ऐसे मौके नहीं आते जिन्दगी पर एक और खाना बनाती है लेकिन उसकी जो फर्स्ट कुकिंग होती है न वो बहुत ही स्पेशल होती है अब हमारे टैम पे तो यह कैमरा और मुबाइल वगेरा था नहीं अब यह सहूलत हो गई है तो मैंने सोचा कि यह मोमेंट तो मुझे कैच कर लेना चाहिए क्योंकि जब मेरे पोते पोतिया होंगी तो मैं उन्हें बताओंगी कि उनकी ममी ने पहला शेर कुर्मा कैसे बनाया था और यहां पे देखिए सारे मावे और सेवे भुने के बाद मेरी वहुँने कच्चा दूद ही डाल दिया और घबरा भी गई कि मैंने कच्चा दूद पहले गरम करना था लेकिन मैंने बूला कोई बात नहीं उसमें जाके वो गरम हो जाएगा और यह देखिए मज़ेदार सा शेर कुर्मा बन के तयार हो गया है और उन्होंने अपने हाँ से ही सौफ किया तो आज का मेरे यह चोटा सा व्लॉग यहीं तक था आई होप आपको करना को इखिए ayॐा था तो एकिया है और शे नहा है और को जाए खना इस भाग धन्होंने चोटा सा बहार मेरे का तो एबादया